टीवीएफ जितनी भी वेब सीरीज़ बनाती है वो 100 परसेंट लोगों को पसंद आती है, क्योंकि वेब सीरीज़ रिलेटेबल होती है और लोग इससे कनेक्ट कर पाते हैं। वैसी ही एक वेब सीरीज़ थी Kota Factory, जिसमें कोटा में पढ़ रहे बच्चों की जीवनी दिखाई गई है कि वहाँ पे कैसे मेडिकल और इंजीनियरिंग की बच्चे तैयारी करते हैं, वहाँ पे कोचिंग करते हैं, कैसा उनका लाइफस्टाइल रहता है, कैसा उनका लव लाइफ रहता है और क्या-क्या उन लोगों की ज़िंदगी में चलते रहता है, टीचर के साथ क्या रिलेशन रहता है, इस सभी चीज़ों को बहुत ही ड्रामा और बहुत ही कॉमेडी और बहुत ही अच्छी तरीके से प्रेजेंट करके Kota Factory वेब सीरीज़ में हमें दिखाया गया है। जो कि पहला सीज़न जो इसका आया था वो यूट्यूब पर आया था, जो हम सभी ने फ्री में देखा था। लेकिन इसका दूसरा सीज़न आया था वो नेटफ्लिक्स पे आया था, जो कि हम सभी ने देखा था। और इसकी जो पहली मस्त बात थी कि ये ब्लैक एंड वाइट में पहला सीज़न आया था और दूसरा सीज़न को ये इसने ब्लैक एंड वाइट तो नहीं लेकिन कलरफुल में हमें दिखाया गया था। और ये एक तरीके से ये इनका एक दावा था कि पहला सीज़न ब्लैक एंड वाइट में कैसा चलता है, जो कि बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आया था। और इस वेब सीरीज़ का जो हर एक कैरेक्टर है लोगों के दिलों में बस गया है। और वेब सीरीज़ का जो ये तीसरा सीज़न आने वाला है सब इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि जो ये तीसरा सीज़न है नेटफ्लिक्स ने बहुत कुछ समय पहले ही ये कंफर्म कर दिया कि तीसरा सीज़न बहुत जल्दी आने वाला है। और ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि जो पहला और दूसरा सीज़न था ये बहुत ही मस्त तरीके से और बहुत ही कॉमेडी ड्रामा वे में प्रेजेंट किया गया था। और टीवीएफ की शो है तो वो तो कमाल का रहता ही है। और Kota Factory जो वेब सीरीज़ है वो जी और मेंस का जब एग्ज़ाम होता है उसी के आसपास रिलीज़ होती है। तो ये होप तो यही है कि अप्रैल और मई के आसपास ये वेब सीरीज़ रिलीज़ होगी, क्योंकि मार्च के लास्ट में नेटफ्लिक्स ने इंस्टाग्राम पे ये दावा कर दिया, मतलब ये पोस्ट किया था कि बहुत जल्द आपको Kota Factory का सीज़न थ्री देखने को मिलेगा। तो होप यही है कि मई के महीने में हमें Kota Factory का सीज़न थ्री देखने को मिले। अगर कोई अपडेट आती है, कुछ चेंजेस आते हैं तो मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट कर दूंगा। और ऐसी ही मूवी और वेब सीरीज़ का Review और इन्फॉर्मेशन देखने के लिए, जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और कोई अगर क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना।